तीन दिन सिर्फ दो ग्राम चून गरम पाने के साथ रात को सोते समय और पूरी जिन्दगी आपको सुगर की बीमारी, कॉलोस्टोल, पेट के रोग और दिल से जुड़ी बीमारिया नहीं होंगी दोस्तो आज की इस वडियो में हम आपको एक ऐसे नुस्खे को बनाने की विदी और बना कर दिखाएंगे जिसका प्रियोग करके आप अपने सरीर की हर बीमारी से बचे रह सकते हैं दोस्तो आपने इस नुस्खे का सेवन सिर्फ तीन दिन करना है एक महीने के अंदर और यदि आप ऐसा करेंगे तब आपके पूरे सरीर की सफाई हो जाएगी और आपको कभी भी इस सुगर की बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा और नहीं आपको कभी बैड कलोस्टूल बढ़ने की प्रेशानी होगी ना आपके हार्ट में कभी ब्लोकेस होगी और दोस्तो यदि कोई ब्लोकेस है तो वो भी खुल जाएगी और नहीं आपको कभी हार्ट इटेक आएगा और आपके पेट से जुड़े रोग भी पूरे सरीर की गंदगी को बाहर निकाल देगा यहां तक की आतों और पेट की सफाई के साथ साथ लीवर और किड़नी की भी सफाई कर देगा और आपको इन सभी त्रहें के रोगों से बचा देगा तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि इस नुस्खे के लिए सामगरी क्या क्या पहली सामगरी आपने जो लेनी है वो लेनी है दोस्तों काला दाना काले दाने को क्रिसन बीज के नाम से भी जानते हैं जैसे कि ये आप इस वडियो में देख रहे हैं ये लेना है आपको 30 ग्राम दूसरी सामगरी है सनाई वो भी लेनी है आपको 30 ग्राम और तीसरी सामगर आपने इसमें लेनी है काला नमक, काला नमक लेना है आपने 10 क्राम, अब जानते हैं इस नुस्खे को बनाने की विदी, दोस्तों आपने काले दान को अच्छी तरह से ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लेना है, महीन पाउडर और इसको च्छान लेना है, दूसरी तरह आ आपने सनाई कभी, सेम आपने पावडर बनाना है और इसको छान लेना है। और आप इन तीनों को लेकर आपस में अच्छी त्रहें से मिला लेना है। और दोस्तों ये है आपका नुस्का, आपके पूरे सरीर की सफाई करने वाला। दोस्तों यह चून कबज को मिटा देगा, एसिडिटी को खतम कर देगा, पेट के सभी रोगों का इलाज है, यह चून यकृत, पलिहा, सूल और गरभासे के रोगों में भी दिया जाता है, और दोस्तों इनके इलावा भी यह चून उन सभी को भी देशकते हैं, जिनको अपन पेट के सफाई करने की जरूद होती है, या जिस भी रोग में पहले पेट की सफाई करनी होती है, उसमें भी इस चून को देशकते हैं, और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब भी आप इस चून को लेंगे, तो यह चून को पहली बार आपने कम मातरा में ही लेना है, य दोस्तो इसको लेने से आपको पतला दस्त भी नहीं आएगा, बंदे हुए दस्त के रूप में आपका पूरा सरीर साफ हो जाएगा, और दोस्तो इसके सेवन की मातरा दो गराम से लेकर पांच गराम तक है, और आपने तीन दिन रात को सोते समय इस चोन को हलके गुनगुने पानी के साथ लेना है, और आप सुबह देखेंगे, एक या दो दस से ही आपके पूरा सरीर साफ हो जाएगा, पहले से आप थोड़ी मातरा में सेवन करें, और उसके बाद इसकी मातरा बढ़ा दें, क्योंकि आप इसे पहले अगर ज़्यादा मातरा मिलेंगे, तब आपको दस्त लग सकते हैं, इस दवा को खाने से पहली बार आपके पेट में हलका सा दर्द हो सकता है, क्योंकि यह चून आतों में जमा हुआ मल को खुर्चता है, और ऐसी दसा में थोड़ी सी सोफ मुह में रखकर आप चूश सकते हैं, उससे आपको अराम मिलेगा, और दोस्तों यदि आप इस चून का प्रियोग करके अपने सरीर की पूर्ण सफाई कर देंगे, लीवर की सफाई, किड़नी की सफाई, पूरे सरीर की सफाई, आतों के सफाई, पेट की पूरी तरह से सफाई, तब आपको पूरी जिंदगी इस सुगर रोग का, कोलोस्टोल के बढ़ने का, हाट की बीमारियों का, और इन पेट के रोगों का सामना नहीं करना पड़ेगा, और दोस्तों सिर्फ दो क्राम आपको लेना है, तो दोस्तों देर किस बात की हैं, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं, और इस नुस्खे का प्रियोग करें, और अप अपने सरीर को बिल्कुल सवस्थ बना दें तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का आइकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वडियो की नोटीकेशन आती रहे धन्यवा दोस्तो